हेलो बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे Class 8 NCERT exercise 2.2 का question number 9। तो क्वेश्चन है, the ages of Rahul and Haroon are in the ratio of five is to seven. Four years later the sum of their ages will be fifty six years. What are their present ages? कि राहुल एंड हारून जो हैं उनकी एजेस, प्रेजेंट एजेस का रेशियो जो है वो फाइव इज टू सेवन का है। फोर इयर्स लेटर यानी आज से चार साल बाद उनकी जो एजेस होगी उनका सम, यानी दोनों की एज को अगर हम टोटल करेंगे तो उसका सम जो है वो हमारा फिफ्टी सिक्स इयर्स के इक्वल होगा। तो what are their present ages, हमें उनकी प्रेजेंट एजेस निकालनी है। तो स्टार्ट करते हैं। तो हमें निकालना क्या है, राहुल और हारून की एजेस। तो क्योंकि हमें एजेस रेशो में दी हुई है तो सबसे पहला क्या काम होता है, जो हमारे रेशो वाले क्वेश्चन होते हैं, हम रेशो को ही क्या ले लेते हैं, x। Let the ratio is equal to x। अब अगर रेशो x है तो राहुल की प्रेजेंट एज जो है, राहुल्स प्रेजेंट एज वो क्या हो जाएगी, फाइव एक्स, क्योंकि राहुल पहले है, फाइव एक्स, और फिर हारून, तो हारून की प्रेजेंट एज हो जाएगी कितनी, सेवन एक्स। तो एक की हो गई फाइव एक्स और एक की सेवन एक्स। अब हमें क्या करना है, उन्होंने कहा four years later. Four years later का मतलब क्या है, आज से चार साल बाद, यानी चार साल बाद की एज निकालने के लिए क्या करना होगा, उनकी प्रेजेंट एज में हमें फोर ऐड करना होगा। तो तब राहुल की एज क्या हो जाएगी, तब राहुल की एज हो जाएगी फाइव एक्स प्लस फोर, क्योंकि प्रेजेंट एज फाइव एक्स है, उसमें फोर ऐड कर दिया। सिमिलरली हारून की एज क्या हो जाएगी, हारून की एज हो जाएगी सेवन एक्स प्लस फोर। तो ये हमें उनकी चार साल बाद की एज मिल गई। फिर नेक्स्ट लाइन क्या है, four years later the sum of their ages will be fifty six years. यानी अब जो ये चार साल बाद वाली जो एज हमें मिली है, इन दोनों का सम जो है वो फिफ्टी सिक्स के इक्वल होगा। यानी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन five x plus four, यानी राहुल की एज जो चार साल बाद है प्लस हारून की जो एज चार साल बाद है, उनका सम जो है वो किसके इक्वल है, फिफ्टी सिक्स के। तो अब ये इक्वेशन बन गई, हमें इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। हम ब्रैकेट्स ओपन करते हैं तो five x plus four plus seven x plus four is equal to fifty six. अब five x and seven x कितना हो गया, ट्वेल्व एक्स। तो हमारा twelve x plus four plus four eight is equal to fifty six. तो ट्वेल्व एक्स, अब एट को हम ले गए माइनस में, वहां तो 56 माइनस 8, 56 माइनस 8 कितना हो गया हमारे पास बताइए? ये आ गया हमारे पास 48। तो x हो गया 48 डिवाइड बाय 12, 12 डिवीजन में चला गया और आंसर आ गया 4। तो ये आया हमारे पास रेशो, सिर्फ x की वैल्यू। तो राहुल की प्रेजेंट एज निकालने के लिए हमें क्या करना होगा? अगर हमें राहुल की एज चाहिए तो वो है हमारी 5x, यानी 5 into four that is 20 years. और हारून की एज निकालने के लिए क्या करना होगा? हारून एज, उसका रेशो क्या था? सेवन एक्स हमने लिया था उसे, तो वो हो गया सेवन इंटू फोर यानी ट्वेंटी एट ईयर्स। तो एक बार फिर से हम इसे देखते हैं। हमें राहुल और हारून की एज का रेशो दिया गया था फाइव इज टू सेवन, तो हमने रेशो को ही एक्स ले लिया और राहुल प्रेजेंट एज फाइव एक्स हो गई और हारून की सेवन एक्स। फोर इयर्स लेटर यानी आज से चार साल बाद दोनों की एज में फोर फोर ऐड हो गया। उस समय according to question sum of their ages will be fifty six years. उन दोनों की जो एज है इनका सम 56 के इक्वल होगा। इक्वेशन बन गई, हमने इक्वेशन सॉल्व की तो हमें x की वैल्यू मिली और x की वैल्यू एक बार हमने राहुल की एज में यानी फाइव एक्स में और एक बार सेवन एक्स में पुट किया तो हमें उनकी एजेस यानी प्रेजेंट एजेस मिल गई twenty years and twenty eight years. तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक keep practicing and enjoy maths.